नमस्कार, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel Chiniya classes पर। तो आज अपने बात करेंगे PTET परीक्षा 2023 के लिए महत्वपूर्ण दिशा निर्देश, जैसे कि आपका परीक्षा के लिए dress code क्या रहेगा, कौन कौन से डॉक्यूमेंट आपको परीक्षा जब देने जा रही हो तो साथ में ले जाने पड़ेंगे। इसके अलावा परीक्षा सेंटर पे आपको कितने बजे और कितने समय पहले पहुंचना है। इसके अलावा जो विद्यार्थियों के मन में सबसे जो बड़ा डाउट था, जो चल रहा था कि नेगेटिव मार्किंग होगी या नहीं, तो इसके लिए जो गोविंद गुरु जनजातीय विश्वविद्यालय उसने ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी करके और नेगेटिव मार्किंग के बारे में क्लियरेंस है वो दिया गया है, तो उस पर भी अपने चर्चा करेंगे। इसके अलावा admit card आपके कब जारी होंगे और किस प्रकार से आप डाउनलोड कर सकते हो, तो संपूर्ण जानकारी आपको इस वीडियो में मिलने वाली है। एक बार वीडियो को शुरू से अंत तक पूरा देख लें ताकि हर चीज़ आपको परीक्षा से संबंधित पहले से ही क्लियर हो और बाद में आपको किसी से बार बार न पूछना पड़े। इसके अलावा चैनल पे यदि आप पहली बार पधार रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी दबा दें ताकि आपको इसी प्रकार की उपयोगी और नवीनतम अपडेट हमारे चैनल के माध्यम से मिलते रहे। तो शुरू करते हैं आज की अपनी वीडियो। तो देखिए, हम जो भी जानकारी आपके साथ शेयर करेंगे आ, वो सारी ऑफिशियली यानी कि गोविंद गुरु जनजातीय विश्वविद्यालय के द्वारा ये प्रेस नोट जारी करके आप दिनांक देख सकते हो ग्यारह पाँच दो हज़ार तेईस, और इसमें जो जो बातें कही है केवल हम आपके साथ वही चीज़ें शेयर करने वाले। इसमें कहा गया PTET 2023 के लिए तो गुरु जनजात गोविंद गुरु जनजातीय विश्वविद्यालय बांसवाड़ा द्वारा पी PTET 2023 परीक्षा का आयोजन 21 मई प्रातः ग्यारह बजे प्रातः ग्यारह बजे से दोपहर दो बजे तक किया जा रहा है। इसके लिए विद्यार्थियों को निम्नानुसार निर्देश है वो प्रदान किए जाते हैं। तो ये आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि अक्सर विद्यार्थी इन पर ध्यान नहीं देते और बाद में उनको दिक्कत आती है। इसमें कहा गया परीक्षार्थियों को प्रवेश पत्र admit card विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर दिनांक 15 मई 2023 से प्राप्त किए जा सकते हैं, यानी कि 15 मई के बाद में 15 मई वाले दिन से आपके admit card है वो डाउनलोड होना स्टार्ट हो जाएंगे। और जो इसकी ऑफिशियल वेबसाइट है G G T U dot A C dot in पर जाकर के आप इसको डाउनलोड कर सकते हो। आगे इसमें कहा गया किसी भी परीक्षार्थी को परीक्षा केंद्र में परीक्षा समय 11 बजे से एक घंटा पूर्व अर्थात 10 बजे तक ही प्रवेश दिया जाएगा, यानी कि 10 बजे से पहले ही आपको 9 बजे या साढ़े नौ इसके अराउंड आप परीक्षा केंद्र पे पहुंच जाएंगे, क्योंकि 10 बजे तक आपको एंट्री है वो वहाँ पे दी जाएगी। इसके पश्चात किसी भी अभ्यर्थी को परीक्षा केंद्र पर प्रवेश नहीं दिया जाएगा, क्योंकि अक्सर विद्यार्थी यहाँ पे गलती करते हैं और इस वजह से उनकी परीक्षा है वो छूट जाती है। तो इस बात का विशेष ध्यान रखिए, आप परीक्षा केंद्र पर नियत समय से पहले ही पहुंच जाएं। परीक्षार्थी परीक्षा दिवस को सरकार द्वारा जारी फोटोयुक्त मूल पहचान पत्र यथा Aadhaar card, voter ID, driving licence एवं प्रवेश पत्र के आधार पर ही नियत समयावधि में पहचान सुनिश्चित होने पर परीक्षा केंद्र में प्रवेश है वो देगा। मूल फोटोयुक्त पहचान पत्र के बिना प्रवेश है नहीं मिलेगा। यानी कि एक तो आपको admit card लेके जाना है, इसके अलावा आप मैक्सिमम जो सबके पास नॉर्मली होता है आधार कार्ड, जो मूल आधार कार्ड है वो लेके जाना है। अगर आधार कार्ड नहीं है तो आप वहाँ पे वोटर आईडी लेके जा सकते हो, ड्राइविंग लाइसेंस लेके जा सकते हो या प्रवेश पत्र। तो ये आईडी भी आप साथ में, अगर आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो, यानी कि एक एक मूल आईडी होनी चाहिए और एक आधार कार्ड आपका, सॉरी आपका जो एडमिट कार्ड है वो आपको लेके जाना पड़ेगा। उसी के आधार पे आपको वेरिफिकेशन होने के बाद एंट्री आगे दी जाएगी। आगे इसमें कहा गया है परीक्षा तीन घंटे की ऑफलाइन मोड पर होगी, यानी कि बिल्कुल आपको पेपर दिया जाएगा, ऑफलाइन होगी, जिसमें अभ्यर्थी को ओएमआर सीट पर नीले या काले पारदर्शी बॉल पेन से प्रश्न संख्या के अनुसार आ, जो काले जो जो आपके सर्कल होंगे वो आपके काले या नीले करने होंगे, यानी कि इसमें आप काला या नीला कोई भी पेन यूज कर सकते हो और पेन है वो पारदर्शी बॉल पेन आपके पास होना चाहिए। तो ये थी इससे संबंधित जो प्रमुख बातें। फिर अपने बात करें जो एक जो चीज़ जो चल रही थी, हमने भी कल वीडियोज़ करी थी, क्योंकि लगभग सभी न्यूज़पेपर में आज दैनिक भास्कर और राजस्थान पत्रिका जितने भी अलग अलग न्यूज़पेपर सब में एक ही चीज़ वहाँ पे प्रकाशित की गई थी कि इस बार है वो ptet 2023 के लिए जो एग्ज़ाम हो रहा है इक्कीस मई को, उसमें नेगेटिव मार्किंग होगी। लेकिन अब से फिर से जो विश्वविद्यालय उसने एक प्रेस नोट जारी करके इस बारे में क्लियरेंस दिया है कि इस बार नेगेटिव मार्किंग नहीं होगी। देखिए कल हमने कहा था, इसमें आप स्पष्ट रूप से आठ नंबर में देख सकते हो, परीक्षा में ऋणात्मक अंकन का प्रावधान है नहीं है, क्योंकि कल सब न्यूज़पेपर में यही चल रहा था, तो हमने भी उसी के माध्यम से आपको ये चीज़ बताई थी कि नेगेटिव मार्किंग रखा गया, लेकिन इस प्रावधान को हटा दिया गया और फिर से इसमें आपका कोई भी नेगेटिव मार्किंग नहीं होगा। लेकिन इस बार आपको इसमें कहा गया परीक्षार्थी परीक्षा उपरांत मूल ओएमआर शीट वीक्षक को जमा करवाएं एवं ओएमआर शीट की कार्बन प्रति एवं मूल प्रश्न पत्र आप जो पेपर है वो साथ में ले जा सकते हो। परीक्षा उपरांत आवेदन पत्र प्रविष्ट संबंधित त्रुटि सुधार का अवसर दिया जाएगा। परीक्षार्थी को निर्धारित शुल्क द्वारा यह सुविधा देय होगी। तो इस बार जो सबसे जो बड़ी चीज़ थी वही थी कि नेगेटिव मार्किंग होगा या नहीं होगा। तो ये आप क्लियर आपके सामने देख रखते हो, आठ नंबर बिंदु में कहा गया कि नेगेटिव मार्किंग या नकारात्मक अंकन है वो नहीं होगा। अगर गलत प्रश्न करते हो तो आपके नंबर नहीं काटे जाएंगे। अब अपने बात करें ड्रेस कोड आपका क्या रहेगा, क्योंकि ये भी बहुत आपके लिए जरूरी रहेगा। पुरुष अभ्यर्थी आदि आस्तीन के शर्ट, टी शर्ट, पैंट, हवाई चप्पल, स्लीपर पहनकर, यानी कि हाफ बाजू का आपको शर्ट या टी शर्ट हाफ बाजू का होना चाहिए, पैंट, हवाई चप्पल या स्लीपर आपको पहन के जाने हैं, जूते वहाँ पे अलाउ नहीं करेंगे। महिला अभ्यर्थी सलवार सूट या साड़ी आदि आस्तीन का कुर्ता, ब्लाउज, हवाई चप्पल, स्लीपर पहनकर एवं बाला बालों में साधारण रबड़ बैंड लगाकर आपको आना, यानी कि ज़्यादा कुछ वहाँ पे आपको आ, नहीं पहनने दिया जाएगा। परीक्षार्थियों की वेशभूषा में किसी प्रकार के आभूषण अर्थात जेवरात एवं कोई भी ताबीज धागा बांध कर आने की अनुमति नहीं होगी। किसी प्रकार के मेटल की कोई वस्तु साथ में ले जाने की अनुमति नहीं होगी। यदि आपने अभी पहन रखी है तो इसको पहले से ही उतार के रख देवें, वरना आपको वहाँ से फिर उतरवाया जाएगा, इधर उधर फेंकने के लिए बोला जाएगा। तो पहले आप उतार के अपने बैग में या घर पे छोड़ के जावें ताकि बाद में दिक्कत ना हो। परीक्षा में किसी प्रकार के इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, मोबाइल, ब्लूटूथ, ईयरफोन, गैजेट लाना पूर्णतः निषेध है। तो ये चीज़ें अक्सर रहती है, लेकिन जो जो ज़रूरी चीज़ है वो ये है कि आपको जो बॉयज़ है उनके लिए हाफ बाजू का shirt, T shirt, normal pant और स्लीपर।
और इसी प्रकार महिला अभ्यर्थियों के लिए सलवार सूट या साड़ी आदि आस्तीन का कुर्ता ब्लाउज हुआ है, तो ये इनका dress code रहेगा। तो ये थी इससे संबंधित ptet परीक्षा से संबंधित महत्वपूर्ण जानकारी। उम्मीद करता हूँ हर चीज़ आपको अच्छे से क्लियर होगी होगी। कोई भी आपका डाउट है, कोई भी प्रश्न है तो कमेंट करके आप अवश्य से पूछ सकते हो। चैनल पे आप नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, घंटी दबा दें, ताकि हमारे चैनल के माध्यम से उपयोगी और नवीनतम अपडेट आपको समय समय पर उपलब्ध होती रहे। तो मिलेंगे नई वीडियो में और नई जानकारी के साथ, तब तक धन्यवाद।